तो दोस्तों स्वागत है आपका फिर से एक नए कंपैरिजन वीडियो में और इस वीडियो में कंपेयर करने वाला हूँ Redmi Note 13 Pro 5G versus T2 Pro 5G। इन दोनों फ़ोन को मैं कंपेयर करने वाला हूँ और इस वीडियो के लास्ट तक आपको पता चलेगा कि कौन सा फ़ोन आपको बाय करना चाहिए और कौन सा फ़ोन वैल्यू फॉर मनी हो सकता है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें। मैं हूं वसीम और आप देख रहे हैं influencer Waseem यूट्यूब चैनल। चलिए बात करते हैं सबसे पहले इन दोनों के Display की। तो देखिए Redmi Note 13 Pro 5G में आपको 6.67 इंचेस में एक AMOLED Display मिलता है जो कि 446 ppi पर बेस्ड है। 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट इसमें आपको मिलता है और 1800 निट्स पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। Vivo T2 Pro की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको 6.78 इंचेस में एक AMOLED Display मिलता है जो कि 388 ppi पर बेस्ड है और ये जो Display है वो 3D curve है। 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट इसमें आपको मिलता है और 1300 निट्स पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। तो इस तरह से ये हो जाते हैं इन दोनों के Display. आपके मन में अब ये क्वेश्चन होगा कि यार सबसे अच्छा Display कौन सा रहेगा इसमें कंटेंट वॉचिंग के लिए। तो देखिए मैं बात करूँ अगर एक बेस्ट क्वालिटी Display की तो Redmi Note 13 Pro 5G में आपको अच्छा Display मिलता है। वैसे T2 Pro में भी अच्छा है, इसमें आपको 3D curve का डिज़ाइन मिलेगा जो काफ़ी प्रीमियम लगता है लगते हैं। अदरवाइज़ आपको एक बेस्ट क्वालिटी चाहिए, सिर्फ आपको कोई मतलब 3D curve से मतलब कोई मतलब ही नहीं है, तो Redmi Note 13 Pro 5G आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। ये आपको एक अच्छा एक्सपीरियंस देगा Redmi Note 13 Pro 5G। चलिए बात करते हैं अब हम कैमरा की। तो देखिए कैमरा जो है वो 200 MP में आपको मिलता है main camera Redmi Note 13 Pro में, और 8 MP में अल्ट्रा वाइड मिल जाता है, 2 MP में मैक्रो कैमरा मिल जाता है। EIS plus OIS का सपोर्ट भी इसमें आपको मिलता है। 4K video recording आप 30 FPS पर कर सकते हैं। और Vivo T2 Pro की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको 64 MP में मेन कैमरा मिलता है और 2 MP में डेप्थ कैमरा मिल जाता है। 4K video recording आप यहाँ से कर सकते हैं, OIS का सपोर्ट भी मिलता है। फ्रंट कैमरा की अगर मैं बात करूँ तो देखिए फ्रंट कैमरा 16 MP में है, फुल HD video record आप यहाँ से कर सकते हैं Vivo T2 Pro में। Redmi Note 13 Pro की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी आपको 16 MP में कैमरा मिलता है और फुल HD video record आप यहाँ से कर सकते हैं फ्रंट कैमरा से भी। तो इस तरह से ये हो जाते हैं दोनों के कैमरा। अब जो सबसे अच्छा कैमरा है इन दोनों में से वो दोनों ही कैमरा अच्छे हैं और दोनों से ही आप अच्छे से स्टेबलाइजेशन मोड में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो दोनों ही कैमरा अच्छे हैं। चलिए बात करते हैं हम चिपसेट की। तो देखिए Redmi Note 13 Pro 5G में जो चिपसेट मिलता है वो है Qualcomm Snapdragon 7s Gen 2 जो कि 4 nm पर बेस्ड है। और Vivo T2 Pro की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको चिपसेट मिलता है MediaTek Dimensity 7200 जो कि 4 nm पर बेस्ड है। CPU octa-core दोनों में मिलता है और ये जो दोनों चिपसेट हैं ना वो दोनों ही काफ़ी अच्छे हैं, दोनों से ही आप अच्छी परफॉर्मेंस ले सकते हैं, दोनों ही फ़ोन परफॉर्मेंस में बेस्ट हैं। बात करूँ अगर मैं यहाँ पर battery की तो देखिए battery जो है वो इक्यावन सौ एम एच का आपको मिलता है Redmi Note 13 Pro 5G में जो कि 67 वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। Vivo T2 Pro की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको 4600 mAh का battery मिलता है, मतलब छियालीस सौ एम एच जो कि 66 वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। अब दोनों में से कौन सा battery अच्छा है तो देखिए सबसे अच्छा जो battery है वो आपको Redmi Note 13 Pro 5G में मिलेगा। तो इसमें जो battery है वो अच्छा बैकअप देता है और फास्ट चार्जिंग तो दोनों में सिमिलर है ऑलमोस्ट। तो इस तरह से दोनों ही battery अच्छे हैं, लेकिन विनर जो है वो Redmi Note 13 Pro 5G है battery में। तो UFS 2.2 का सपोर्ट आपको मिलता है Redmi Note 13 Pro 5G में और 3.5 mm का जैक भी मिल जाता है, 10 बैंड्स 5G के मिल जाते हैं, IP54 की रेटिंग मिलती है और स्टीरियो स्पीकर्स भी मिलते हैं। Vivo T2 Pro की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको लाउड स्पीकर्स मिलते हैं और एनएफसी आपको इसमें नहीं मिलता। I hope अभी तक आपने डिसाइड कर लिया होगा कि यार कौन सा फ़ोन आपको बाय करना चाहिए और कौन सा फ़ोन वैल्यू फॉर मनी है। तो देखिए जो भी फ़ोन आपको बाय करना है कमेंट्स में ज़रूर बताना, और ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसे लाइक करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना ऐसे ही वीडियोज़ देखने के लिए। मैं इस वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ। आपका कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो कमेंट्स में जरूर शेयर करना। और आप अगर इसके कैमरा को लेकर कंफ्यूज हैं तो यार अभी मेरे पास फ़ोन नहीं है तो मैं इसको साइड बाय साइड करके मतलब कंपेयर करके नहीं दिखा सकता, तो आप चाहें तो यूट्यूब पर वीडियो देख सकते हैं, side by side camera comparison video आपको मिल जाएंगे। जिसके पास फ़ोन होगा तो उसने मतलब कंपेयर कर दिया होगा, तो उस तरह से आप कैमरा में आपका डाउट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। बाकी आपका कोई क्वेश्चन क्वेरी है तो आप कमेंट्स में ज़रूर लिखना। तो thanks for watching this.